डॉक्टर् बाबा सहायब आमबेड कर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार विद्यार्थि मित्रो डॉक्टर् बाबा सहायब आमबेड कर ओपन यूनिवर्सिटी अम्दावाद चैतनिय स्टूडियो मां थी गुजराती विभाग ना उपक्रम है उन्हों प्रोफेसर योगेंद्र पारेक आपनी साथ है अधूस्नातक कक्षाय अभ्यासक्रम मां समाविष्ट पेपर त्राण साहित्यक निबंदो औने लेखन काउशल जे आपने बनवामा आगेश है तेम पाना निबंद साहित्यमा जीवन मुल्यों नी मावजत विशवाद करेश मित्रों साहित्यमा जीवन मुल्यों नी मावजत एम ज्यारे आपने शिर्षक बांधिया चीए त्यारे त्राण शब्द आ शिर्षक मां समाविष्ट चाया साहित्य जीवन मुल्य अन्य मावजत त्रोने शब्द ना अर्थ सुधी आपन पहुंचिये तो आपनी समक्ष आखो निबंद दिमे दिमे खुलतो थाशे। शाहित्य सुचे, जीवन मुल्य सुचे, अने एनी मावजत नोमामलो आपन समझिये। अनुस्नातक कक्षाए साहित्यक निबंदों जी भणवामा आवेसे तेमा आ निबंद साहित्य सिद्धान्तोंने लगतों विचार मागी लेवेवों विशहिशे। अने वाबिजा विशह उपन है। साहित्य ने समाजा भी मुकता, शिक्षन नोमाध्यम मात्रु भाषा वगेरे। तो मित्रों साहित्यमा जीवन मुल्यनी मावजत्त। एम ज्यारे आपने विचारी ये त्यारे सीधु, सादु, सरल, समझन, कोई पूछे तो आपड कई है। साहित्यमा जीवन मुल्यनी मावजत्त विजुई है। आ त्यन्त सरलवई कराण थय। परन्तु, सिध्धांतनी दुरुष्टिये जियारे आखी वाद तो विचार करी ये त्यारे। आखी वाद कईक वधारे गंबीर शे इक जुदी समझन नी अपेक्षा मागी ले चे। आपने तुरुथिये वर्ष बिये सुधीमा सहित्यना सिध्धांत वगेरे भण्याँची ये तेमा अकेलवाएली द्रश्टी इक जुदीज शिस्तमा आ निबन्य विशे आपनने विचारवा प्रेरे चे। शुदी सहित्यमा जीवन्मूल्यनी मावजत जरूरी छै। जीवन्मूल्यनी मावजत थे होई एज सहित्य शाहित्य गणाये जीवन्मूल्यनों उल्लेख पडन न थयो है। एभी कोई कड़ा कुरूती मात्र कड़ा कुरूती होई तो शुए साहित्य नथी जीवन मुल्यनी मावजत्नो किटली मात्रा मावजत्नी मात्रा किटली हो भी जुई है साहित्य कड़ा नी साहित्य कुरूती नी गुणवत्ता माटे जीवन मुल्यनी मावजत्न अनिवारियमापद्न छे अबधा प्रेश्टों थाए तो जीवन मुल्यों कया कया छे सवती मोटो प्रश्ट तो आखरे ए छे जीवन आखरे शूँचे सार्थक्षू करवानुचे जीविशू रया ची ये जीवानुचे जीवन शेने माटे छे जीवन शाहित्य माटे छे साहीत्य जीवन ने माटे छे प्रश्णोनियां परंपरा अपने जेम जेम विचारीय अभियासना आधार्य अनुबहूना आधारे Congressman आपने जे जवाब प्राब्तत आए ये जवाबो आपणने चोक्कस पणे एक निबंधनी दिशामा लेग जाए जे यवस्था पूर्वक व्यक्त थेला विचारों नू एक सुग्रथित स्वरूप छे ये निबंध जीवन मुल्यनी माउजत अनिवारिया चे साहित्य माउज साहित्य शेना माटे चे शाहित्य भोधके उपदेश अपपा माठे चेना युड़िज वस्थू हो चें एक जुदह जाख़ो एक उपक्रम भोधके उपदेश माठे भार्मिक मुल्य माठे होय शक्या चें तो साहित्य तो पोतेज एक पुथी मोटु जीवन मुल्य जा पेली वात आज शाहित्य पोते एक महान जीवन मुल्य जा आ संसार मा आपना संपर्क मा आवेला जितला लोकों ने आपने जानिये ची ओड़कीये ची है ये सिवाईना आपने आजु-बाजुनों आखो संसार आपनु परिचीत वास्तव समुव जीवन मा आपने केटला लोकों साथे रहिया ची है संपर्क मा आविया ची है ना आकी दुनिया मा बहुज ओचा मान सो टकावारी नी दुरुष्टी ये सरेराश काड़ी ये तो बहुज ओची व्यक्तियो डेश राज्य डेश के विश्व दुनि वस्तिना प्रमाण मां कोईने कोई रीते साहित्य साथे चुण आयली चै येवा मनुषियों नू प्रमाण उच्यों छे चतना आपने एम्कईयो के साहित्य पोत्ते एक जीवन मुल्या चै आपने जानिया ची यह नगाव बनी गया ची यह के साहित यह कला के भी कोई अभिरुची वगर्नों मनुष्य जे चे यह पूछडा वगर्ना प्राणी जेव हो चाया इतले के जिने साहित्यमा रस पड़े चे यह मानस बिजा करता जुदो चे कशुक जुदू जुवे चे कशुक जुदू जुवे चे कशुक जुदू जीवे चे एनी जीवन दारा विजा बधा करता जुदी चे आहार निद्रा भै मैथुन सर्व पशु समान अखा ये कईू जे पण नर खर्मा वेरो अखा नर ने अधिकु ग्ण्यान अल्बद ग्ण्यानने साहित्य पण जुदी शाका जे पण आपने आ अखानी उक्तिनो साहित्यना संदर्व मां उपियोग करिये तो आपनने समझाश अन्य आपने आपनी आसपास ना विश्व मां जोहिये जीए के साहित्यमा अभिरुची धरावतों मानस अभिरुची धरावती व्यक्ति पोताना परिचित वर्तोलुमा बिजा करता कशुक जुदू अनोखु जीवे छे एनू सम्विदन विश्व एनू भाव विश्व एनू क्रिया प्रतिक्रिया वर्तन जुदू छे कि अ कि इस सहज होय असर होई दुखी होई कहीं पन होई इनि प्रसंदता इनि पिड्या और के इनों वियाप एनों विस्तार के इनी असर एनों स्पर्ष कि बिजां करता चुदू ये जो दुखी छे तो येनी पासे दुखी थवानी पन कड़ा चे दुख ने जीरववानी कड़ा पन बहु सहज रीते आत्मसात्त है ये जे खारण के ये साहित्तीक संस्पर्श धरावे चे साहित्य द्वारा येना रुदैईने मावजत मली छे ये रुदैईनी केडवनी पामेलो मान सहहित्तीक संस्पर्श धरावती व्यक्ति चेतना अने एना कार्णे व्यवार जगत मैंनी तमान क्रिया प्रतिक्रिया साधारण विजामान सुकरता जुदी पड़ाई चे ये अर्थमा सहित्य पोत्ते एक जीवन मुल्य चे और साधरण बाबत च्या करोडों मनुष्यों ना ट्राफिक मा सहित्य गभिरुची धरावतों मानस जुदों पड़े चे उमाशंकर जोसी युवानता पंदर रुप्या उचीना लई ने आबुना प्रवासे गया अने तरतस जेक मंगल शब्द आबु माती मलेव प्रक्रुती सौंदरिय निर्खी ने सौंदरियो पी उर्जरन गाशे पची आप मेले पंती जडी आबु माती कवी ने अने गुजराती साहीत्य ने विस्मी सदी ना शिखर पूरुष मलया ग्णान पीठ पूरस्कृत उमाशंकर जोसी आप एली पंती प्रकृती दर्शन थी मली हवे विचार ये व्यावारनी भूमी काये तो आबुना प्रवासे तो घ्रना लोको गया आशे उमाशंकर ना समकाली नो उमाशंकर जोसी गया आशे तेदी उसे पण आबु परवत उपर केटलाई लोको हशे पण बदाने पंक्ती जडती नथी बदानी नजर सौंदर यनू पान करती नथी अन्य पान करी होई तो बदाने उर माथी जरन वैतु नथी तो आरुदवी माथी निश्पन न थतु जरनों एक मुर्धन्य साक्षर नों निर्मान करें आ अर्थ मां साहित्य पोते एक जीवन मुल्या चाहें ये साहित्य अनेक वी दिस्वरूपों मा जे निरूपन थाई चे साहित्यमान एमा शोंचे जीवन विस्व चाहें मनुष्यनु जीवन मानेव स्वभाव मनुष्यनी नियती मनुष्यना सप्नाओ मनुष्यना स्वप्न भंगो मनुष्यनों प्रणाय मनुष्यनु मृत्यों मनुष्य किट किटलों जीवतों होई चे न संसार मा जन्मा अने मरण वच्चीनी बाजी मा किट किटलों जीवे चे ए मरण पचीना सुखद जीवन नी अपेक्षाहे पन जीवन यात्राने जुदी जुदी रिते किटली डिशाओ मा लई जाए चे एन मृत्यू पचीनों जीवतों होई चे मानस किटलों किटलों बदू लईने जीवाई तो आउँ जीवातु जतु जीवन आसपास ना जीवन प्रवाहो प्रजा जीवन ना प्रवाहो राजकीय प्रवाहो राजकारण धर्म अर्थकारण समाजकारण समग्रवस्तु संसार इन्ने सवार नी चापन परभावित करेशे शुआ के गोमा आवत बर्रेंटी हेड लाइने समग्र दिवस दर्म्यान एना वाट्सेप पर आवता संक्य मैसेज ति लई ने टीवी स्क्रीन पर पत्रा तु आखो जगत बदू जने प्रभावित करें तो एवाए जगतमा राजकता पूर्ण जगतमा भू व्यवस्थित रिते राजकता पूर्ण रिते चालता जगतमा पोता नि जात ने घोठवतो जीवतो स्वस्तो एमाती मार्ग करतो माणान साहित्यनों टेको हशे तो टकी जेशे साहित्य थी पीडावनों उकेल नथी आउतो पण पीडाने जीरव आनी ठ्षमता मड़ाई चे तो आज ये मुँँ बोली रहे हच्छु ये शुझे साहित्यनों टेको हशे ये साहित्यमा विशेवस्त्तु तरीखे ज्यारे जीवन प्रसंदता आवेचे येनों क्रोध आवेचे येनों पुणिय प्रकोप आवेचे येनी हताशा आवेचे साहित्यनिर्मान थाए तो ये साहित्यमा जीवन मुल्यनी मावुजत थाए कला पक्षने द्यानमा राखीने थाए कलाकुरूती निर्मान थाई चे के नहीं एनी ख प्रसन्टानों खीचडो नहीं एक सुबध्य आकार एक लेके साहित्य रुती नीर्माणताई ऐया फाट रुधन्नी कविता ना होई इनों खिचलो पुन होई शक्के अरे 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 एवार उदन ने प्रलापो नहीं जीवन पो तेग मुल्य तरीके जे मां पड़ी होई तो जीवन तो आवी अनेक वीद बाबतोनों सर्वाल अचे एक समुच्य है इसे कि धरे क्वस्तुन एक सुब दाकार जुदी जुद्य रिते जुदा जुदा स्वारूप मां मलतो होई जीवन मुल्य नी मावजत ए रिते थाए के एना वांचनार ने माटे एना भावक ने माटे एना प्रेक्षक ने माटे इस आहित्यक्रूती एक आवकारिय राहतापनारों छत्र रूप मार्ग दर्शक एवु एक समझननु आनन्नु विश्व निर्मान करे तो सारूचे एम न होई तो ए साहित ये न थी एवु न थी पण साहित येमा जीवन मुल्य नी मावजत थाए तो साहिती आखरे मनुष्यने माटे चे अने मनुष्य एमाती पामे चेशू आनन्दने बोध साथे मले तो खोटू न थी सरस्वती चंद्र लगती वक्ते गोर्दर नामना मनमा एट चे कांता सम्मित उपदेश एक प्रियसी प्रसन्न स्त्री कईरी ते उपदेश आपे य प्रसन्न था आने उपदेश प्राप्ती साथे होई तो उत्तम वस्तु चे अई उपदेश करता आपने वधारे चीवन मुल्यानी वाद करवाद चे कि मोंदास करमचंद गांधी नामना बैरिस्टर रसकिन नू पुस्तक मांचे तो रसकिन नू पुस्तक अंटू दिस ला लाष्ट मांचवानों तो आनन चेज परन्तु जीवन तुरंत ज एक पड़कार लेने आवे टकोर लेने आवे जागरुती लेने आवे सभानता लेन आवे अने व्यक्ति तरदेश पोथाने बदली नाखे 24 लाग मां बदली नाखे अन्टू दिस लाष्ट मां निर्देश करे करेया मुझबनु जीवन जीवाने माटे संकल्प पुर्वक तैयार थे जाए तो अन्टू दिस लाष्ट मां जीवन मुल्य पड़िवतू सर्व देईनू बदाना उदेईनू या बदाना भला मां पोतानू भलू रहेलू छे एबोध पामेलो मुहंदास करम चिन गां साहित्यक्रूती मां थाए तो ये साहित्यक्रूती मनुष्य जीवन ने मथूर बनावे छे सरल बनावे छे राहत दायक बनावे सत्य अहिंसा चूरी ना करवी परीग्रह ना करव इटले के संग्रह खोरी ना करवी संबंदो मा सैयत रहवो सैयम राखवो एटले भ्रहमचर्य व्रत्मु पालन करवू एक तबक्के आज जीवन मुल्यों चै करुणा जीवन मुल्य चै क्षमा जीवन मुल्य चै प्रेम जीवन मुल्य चैंब मुरुय विश्यनी समझ केड़वा यह पन जीवन मुल्य चैंब शाहितिया और यह lil चैंब mêsन जीवन बंदें आपने जीवन यात्राने मानीशय के तो प्रेम जीवन मुल्य चेम कईू तो जुओ साहित्यमा जीवन मुल्य प्रेम अनिक रच्नावों मा कवितामा आपने प्रेम विशेमस्तु तरीके मल शे। मलेला जीव मा कांजी अने जीवी परस परस नहीं चकडोल मा मले छे। मेला मा मले छे। मेलो मिलन स्थान चे प्रथम द्रष्टी ये प्रेम धाई छे। पची कांजी अने प्रणिशक्तो न थी। जीवी नीन कांजी नी ग्णाती अलक छे। पन जिवी ने लावे छे, नवल कथाम प्रक्राण चे लावे आपलणुं राख जे, नजर्सामे राखे छे, इवा पात्रनी चाते प्रणा आवे छे के कान्जी नी नज़र रेट जिवी ऊपर, नजर रेटले ध्यान रराकी छे. अंधर थी प्रीत छे नजर सामे गाम माज प्रणावे छे जीवी कांजी मटेंना प्रेम ने कारणे एनी पाचल पाचल चाली निकलैंचे अन्नि कांजी केचे तिया प्रणी जाये चे बन्नेनु समर्पन छे, बन्नेनो त्याग छे, बन्नेनी पिडा छे, जिवी पोताना जिवनमा पोताना निर्वळ पती द्वारा जुदी जिलते दुखी थाई छे, मार्ख आई छे. कांजी मार्खाती दूली नू जीवतर पोते रोली नाख्या होवानी पिडा अनू भवेचे जीवी अधुमुई थेगेचे नवलकथाना अंते पाचो मेलो आवेचे अनकांजी जीवी पाचा जे नू समग रास्तित्व खंडियर जीवी अधुमुई थेगेचे येवी जीवी अनकांजी योवन गुमावी चुक्या अचे पन पाचा जे आ भवाटवी मा बुला पढ़ाता है जना मार्गो जुदा थेगा आता है इवाजेक मेलामा वड़ी प प्रेम नू प्रेम मात्र दही काकर्षण होत तो कांजी जीवी साथे जुदी रिते जिवय होत जुदी रिते वरिते होत एम नते नमल्या नमली शेक्या एनी पीड़ा रुदैइनू प्रेक्षालन करेंचा कांजी जीवी नी जीवन मा रहेली पीड़ा अने मिलन आ बधा माथी जड़हले चे कोई वस्तु मुल्य तरीखे तो वे प्रेम प्रेम नू एक मुल्य इवुज अपने प्रिय जन्मा जोई शक्किया छिया विने शंताणी नी नवल कथा मुल्य प्रेम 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 नी कोई वात न थी सिदी सरल पड़ वस्तु संकलना समय संकलना एवी रिते थाई चे के त्रण दाइका पची पोताना गाम मा चारू नीकेतने जोई जाए त्रण दाइका पची अने पर चारू नीकेतने रोकाई जवानू के अने त्रणेक दिवास प्रोड थे गयेला अबे जना जे युवानी मा एक बिजाना प्रेम मा पड़ेला ये पसार थेला जीवन नी वात करे चारू ना पती दिवा करचे अवसान पामी चुक्या जे निकेतनी पत्नी हुमा पूताना घरे चे अनिकेत गाम्मा अवी चेड़े चे जीवन नी वातों करे चे ये वातों मा एमनी वच्चे नी वातों मा व्यक्त थता भुतकाल मा वहता समय जर्ण मा सतत बन्नी एक भीजा ने याद राखी ने जीव्या हो येवी केटली वातों एकली सुन्दर रिते आवेश है प्रेम नुक्या जीवन मा अने पची जीवाई गयेला जीवन मा बन्नी एक भीजा साते प्रत्यक्ष पणे नो तापन परोक्ष पणे सतत अंदर एक भीजा ना संबन्द ने साच्वी ने बेठा चे माउजत करी ने बेठा चे इनी बन्ने ने प्रतिती थाई परपूर प्रतिती थाई इत्रण दीवस धर्मियान इतली वातों है चारुनी सद्गत पति दिवाकर प्रत्य बेवफाई नती बहुँच प्रेम पुरुवक सुखी संसार एने माहजत्यों चे निकेत वगर दिवाकर साथे एनी वात ये गरी शके चे अनुँदी जिरीत ये निकेत उमा थी सुखी चे एनी वात पण करी शके चे निखालस्था चे, संबन्नी मावजत चे, कश्यू भुलायू नथी, कोई ये कोई ने विदाई न थी आपी येवू एक विश्वा चे एक सुन्द रीते आकार पाव एकले प्रेम नू उपनिशत चे प्रियजन नवल कथा ये उजे कहवाई उचे खोटू नथी दिवाकर माटे चारूने केटलो प्रेम से निकेतने बद्दिवातो इन साथे कर दिदी चे निकेतने पजी वड़ा आवे चे रिल्वेस्टेशन प जाए आपती वक्ते है चारू दर्द अनू भवेचे कईू दर्द चे दर्द नी छितीज जुओ विस्तर ती शुओ अनू भवेचे चारू के जाने दिवाकर बिजिवार मुर्त्यु प्रेम आओ ये उलाने चे प्रेम निया कफशा प्रेम मुल्य चे अहिंसा जीवन मुल मुल्य चे अवा निक उदाहर नौत Aposte अपनी साहित्यक्रूति मोत त्यम्मी लाओ मिज्रेबल वांचे gm isMAN we Зबाइवाए मांचेACH. Is it my नी भवाएमा दुश्काल मा भूखती पिडाता ग्राम जनो स्थाडांतर करीने नजिकना नगर मा जाई छे तिया और राहत केंद्र मा अनाज लेवा बदा खेडू तो लाइन मा उबाज पंक्तिबद दुबेला गामना लोको ये बदा निवच्चे कालू खेडूतनो दिकरो दरती पुत्र ये महागवा उबवन थी रेतो नेतर भूख जेवी तेवी नती दुश्काल थी एबण बिडीच्चे कि त्यारे एने केवा मा आवे चे एकेम लेतो नती आतलांबो कर मुट्व लाट साइब चे त्यारे काडू केछे ये काडूनों समवाज जेचे समझो कारण के एने पीडा थाई चे के मारे मागवानू अहीं अनाज ना जे ढगला पेड़े आचे जो मने बताओ तो मारो द चे जे में वाएवों छे मारी मेनत थी मारा परसे वाधि एना मनमा मन्तन जाले चे एले काडूने जय रहे एम केछे के मुट्व लाट थे यो आतलांबो कर केम नतीं मागतों समय कर त्यारे काडू केछे ऐख के लाट होत तो लाइले कण भी चू अजे कण भी हौव रहेए खेडूत होवानु खेडूत होवानी सभांता गवरव अस्मिता अस्रमनु गवरव अत्म गवरव खेडूत नुँ एक जीवन मुल्य नी जेम एक जीवन मुल्य भावक नी चेतना मा विस्तरेच ये तले आवी कडाकृती हो जेमा साहित्यकला कला स्वरू सिद्ध थतू होई अने तेमा मनुष्य जीवन ना गवरव ने वधारे एवी वात मनुष्यना रुदैमा रहली करूणा जीवदया क्षमा वगेरा गुणों नी मावजद करेने मा वधारों करें एवी कोई वात निश्पन न थे होई तो ये जीवन मुल्येनी मावजद वाळों साहित्य वधारे समय सुधी भावकना चीत मा टकी रहे जे नवनीत जानी नी दीदी वार्तामा दीदीनु पात्र जी रिते विशम संजोगों मा मुखाई जे ये कथानों नायक बार्मू बणतों चोकरों चे किशोरवईनों नायक स्त्रीपुरु संबंधों अने विशमतावों विशेनी जेनी समझन ओची चे मुग्धता वधारे चे मोटी बेनने घेर सुवावडना प्रसंगे सेवा करवा गएली दीदी घरे पाची आवी जे निर्दारित समय करता वेला पाची आवी गई जे अने कोई महा मुष्केली मां मुकाई गई चे एवु एनी मां कळी जाए जे जिजाजी साथे जिवननी कोई नबलेक्षणे संपर्क मां आववाना कारणे गर्भवती थेली नाई का एक इशोर्वईना नायक नी दीदी चे आखा घर ने सामाजी गरीते आबरुणा प्रश्णे मुष्किली मां लईले एवी आ एक विशम घटना जिवन मां आवती एक आको दुश्चक्र ये वार्थाना नायक ने अंदर थी जे रिते मुझ्जुण मां मुकी देजे जे मुझ्जारों नू बोवो जे एनू रोज चुबरुद नू जिवन जे रिते राजक्ता पूल्ण थे जाएचे ए मुझ्जारों बद्धु जोया पची वार्थाना शिर्षक दीदी मांटे ए वार्था मरहेली दीदी मांटे बावक नू सम्वेधन केडवाएलू रदेई बिंजाएलू रदेई जे ख्षमाथी सक् मुझाईली दीदीने करुणा पुरुफक लिवार्था नो वाचक को पूता नी दीदीने मांफ कराक स्य लगोन रख्षर्णक्य मांटे ये वीरीदे वोचैयो तो शाहित्या कृती जीवन मुल्यनी मांटेौद अलोल ठत रेव ह्म्य रिचानली है। पण जीवन मुल्यनी मावजयत जो एमा थेगी होई अनि येना भावक ने पखाले इना भावक ना रुदैईनू प्रक्षालन करे येने मानस बनावे इवु कैक बने तो ये उत्तम छे अनि ये सार्थक्ष मित्रो गणी ये विरचनावो तमे आ दृष्टी कणती वाचता ज सर्जी शक्षो एवी आशा साथे मरिवार पूरी करूछु खुबखु बाबा